शैक्षणिक शुल्क माफी सहित अन्य मांगों को लेकर सेंट्रल मार्ट की ओर से की जा रही हड़ताल दूसरे दिन भी जारी रही। मेडिकल और मेयो के निवासी डॉक्टरों ने शनिवार को गांधीगिरी की। गांधी जयंती के अवसर पर सफ़ेद टोपी पहनकर शांतिपूर्ण मार्च निकाला। वहीं इमरजेंसी सेवा में कार्यरत डॉक्टरों ने सफ़ेद टोपी पहनकर ही कार्य किया। मार्ट की हड़ताल से मेयो और मेडिकल में मरीजों की परेशानी बढ़ने लगी है। ओपीडी और वार्ड में निवासी डॉक्टर सेवा नहीं दे रहे हैं। इनकी वजह इंटर्न और लेक्चरर ने ली है। इन दिनों दोनों मेडिकल कॉलेजों में नॉन कोविड मरीजों की संख्या बढ़ गई है। यही वजह है कि निवासी डॉक्टरों की भरपाई करने के लिए लेक्चरर और प्राध्यापकों की ड्यूटी बढ़ा दी गई। सेंट्रल मार्ट की ओर से शनिवार को भी मुंबई में वैद्यकीय शिक्षा विभाग से चर्चा की दिशा में पहल की गई, लेकिन शासकीय अवकाश होने से मामला आगे नहीं बढ़ सका। मेडिकल मार्ट के अध्यक्ष सजल बंसल ने बताया कि हड़ताल दूसरे दिन भी जारी है। प्रशासन द्वारा निवासी डॉक्टरों की मांगों पर सकारात्मक निर्णय नहीं लिए जाने की वजह से हड़ताल की नौबत आई है। इस बीच मेयो और मेडिकल के निवासी डॉक्टरों ने धरना मंडप में महात्मा गांधी और लाल बहादुर शास्त्री की जयंती मनाई। वहीं युवा डॉक्टरों ने रक्तदान भी किया। सुबह के वक्त अधिष्ठाता कार्यालय के पास से गांधी मार्च निकाला गया। सभी डॉक्टर सफेद टोपी पहने हुए थे। वहीं कुछ डॉक्टरों ने गांधी का वेशभूषा भी धारण किया हुआ है। मेडिकल में करीब 25 से 30 और मेयो में भी करीब 20 निवासी डॉक्टरों ने इमरजेंसी सेवा दे रहे हैं। इनमें आईसीयू और कुछ डॉक्टर इमरजेंसी ओटी में कार्यरत हैं। गांधीगिरी की असर यहाँ भी दिखाई दिया। गांधी टोपी पहनकर भी डॉक्टरों ने मरीजों का इलाज किया।